हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अक्षय तृतीया आने वाली है और लॉकडाउन भी चल रहा है, लेकिन अक्षय तृतीया तो हम मनाएंगे ही। अक्षय तृतीया के दिन अगर देवी लक्ष्मी को प्रसन्न कर लिया जाए तो साल भर आर्थिक तंगी नहीं रहती है। आज मैं आपको ऐसी दस चीज़ें बताऊंगी जो महालक्ष्मी को बहुत प्रिय हैं। इनमें से किसी एक चीज़ की भी आप पूजन करेंगे तो वर्ष भर सुख संपन्नता बनी रहती है और घर के वास्तु दोष खत्म होते हैं, सफलता मिलने लगती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे अनुरोध है, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है, यानी कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है, उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये आपका अपना चैनल है, इस चैनल के साथ ऐसे ही जुड़े रहिएगा और अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए, क्योंकि आधी अधूरी जानकारी से आधा ही लाभ मिलता है। अगर आप आधी वीडियो देखेंगे तो आधा ही लाभ मिलेगा, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं चरण पादुका की। इस दिन सोने या चांदी के लक्ष्मी की चरण पादुका को घर में रखें और इसकी नियमित पूजा करें, क्योंकि जहाँ लक्ष्मी के चरण पड़ते हैं वहाँ किसी चीज़ का अभाव नहीं रहता है। नंबर दो, कौड़ियाँ। किसी ज़माने में दोस्तों कौड़ियों से ही चीज़ें खरीदी जाती थी और बेची जाती थी और अब इसे कोई पूछता नहीं है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि इसमें देवी लक्ष्मी को आकर्षित करने की क्षमता होती है। इनका प्रयोग तंत्र मंत्र में भी होता है। इसी कारण यही है कि देवी लक्ष्मी को कौड़ियाँ बहुत प्रिय हैं। इसका कारण ये भी है कि देवी लक्ष्मी के समान कौड़ियाँ भी समुद्र से उत्पन्न हुई थी। कौड़ियों का नियमित केसर और हल्दी से इसकी पूजा देवी लक्ष्मी के साथ करने से आर्थिक परेशानियों में भी लाभ मिलता है और धन का आगमन होता है, महालक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। अब बात करते हैं एकाक्षी नारियल की। प्रकृति में आमतौर पर तीन आँखों वाले नारियल मिलते हैं, लेकिन हजारों में कभी-कभी ऐसा नारियल भी मिल जाता है जिसकी एक ही आंख होती है। इस नारियल को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन एकाक्षी नारियल घर में पूजा स्थान में स्थापित करने से देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है।
अगली चीज़ है दोस्तों, पारद की लक्ष्मी। धन की देवी को अपने घर में लाना चाहते हैं अगर आप, तो अपने घर में मतलब लक्ष्मी को रोकना चाहते हैं तो अक्षय तृतीया के दिन पारद की लक्ष्मी देवी या अन्य कोई भी शुभ सामग्री की पूजा जरूर करनी चाहिए। अगली चीज़ है कछुआ। स्फटिक का बना हुआ कछुआ पूजा में रखें और इसकी पूजा भी करें। अगली चीज़ है श्री यंत्र। अक्षय तृतीया के दिन घर में श्री यंत्र की स्थापना भी धन की परेशानी को दूर करने के लिए कारगर माना गया है और श्री यंत्र की पूजा करने से महालक्ष्मी के साथ साथ श्री हरि विष्णु की भी कृपा बनी रहती है। नंबर सात, घंटी। चांदी की मधुर ध्वनि करने वाली घंटी भी इस दिन पूजा में रखने से घर में मिठास बनी रहती है। चांदी की हो या पीतल की हो, लेकिन पूजा में घंटी रखना शुभ माना जाता है। नंबर आठ, शंख। लक्ष्मी के हाथों में स्थित दक्षिणावर्ती शंख भी धनदायक माना जाता है। अक्षय तृतीया पर पूजन में शंख जरूर रखना चाहिए और इसकी पूजा विधि पूर्वक करनी चाहिए। नंबर नौ, बांसुरी। अगर आप मंदिर में बांसुरी रखते हैं तो इस दिन बांसुरी की पूजा से भी घर में आर्थिक समृद्धि आती है और मतलब धन का आगमन बना रहता है। नंबर दस, मिट्टी की सामग्री। दोस्तों, अगर आप कोई सोने चांदी की वस्तु नहीं खरीद सकते हैं तो मिट्टी के बने सजावटी चीज़ें होती हैं या पूजा संबंधी कोई भी उपयोगी सामान घर में रखने से घर की नकारात घर से नकारात्मक शक्तियाँ दूर होती हैं, घर में पॉजिटिव शक्तियाँ बनी रहती हैं और महालक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि महालक्ष्मी की प्रिय चीज़ें जो मैंने आपको बताई, इनमें से अगर किसी एक चीज़ की भी पूजा करते हैं तो महालक्ष्मी और श्री हरि की कृपा हम पर बनी रहती है और किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आगे बढ़ा के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। और अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आजकल लॉकडाउन चल रहा है दोस्तों, अपना ख्याल ज़रूर रखिएगा, घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखें और घर में रहें, क्योंकि स्वास्थ्य ही सबसे बड़ा धन होता है। मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखें। जय माता दी, हर हर महादेव।